तुम जिस भी चीज़ के बारे में सोच सकते हो वो चीज़ समय, अब ये थोड़ा ना सूक्ष्म हो जाता है। तुम जिस भी चीज़ के बारे में सोच सकते हो, सोच का विषय तुम्हारा समय के अंतराल में आ जाता है। समय के अंतराल में, जैसे मैं इस रिमोट के बारे में सोच सकता हूँ, तो मैं जिस भी चीज़ के बारे में सोच सकता हूँ वो समय के दायरे से बंध जाती है। समय से मेरा मतलब बदलाव, चेंज, ठीक है। ये रिमोट बदल सकता है क्या? अभी गिर जाए टूट जाएगा, बदल गया, जला दूं राख हो जाएगा, बदल गया, पिघल जाएगा।
हम्म,
तो जिस भी चीज़ के बारे में आप सोच सकते हो, या तो वो है नहीं, मैं सोचने लगूं कि उड़ता हुआ इंसान जिसके पंख हों वो है तो नहीं ऐसा इंसान, ठीक है, लेकिन फिर भी अगर मैं उसके बारे में सोच सकता हूँ तो अब ऐसा उसके बारे में कल्पना कर सकता हूँ कुछ और, वो भी समय के अंतराल से बंध गया। समय में बंध जाती है कोई भी चीज़ जिसके बारे में आप सोच सकते हो। जब तक, जब ये बात आपको समझ में आ जाएगी तभी मैं अपना अगला पॉइंट बोलूँगा। ये बात समझ में आई कि जिस भी चीज़ के बारे में आप सोच सकते हो वो समय से बंध जाएगी, ठीक। जिस भी चीज़ के बारे में आप सोच सकते हो वो समय से बंध जाएगी, यानी वो चेंज से बंध जाएगी, उसमें चेंज हो सकता है, ठीक है।
बिल्कुल ठीक।
आप जिस भी चीज़ के बारे में सोच सकते हो उसमें क्या हो सकता है? चेंज। अब अगर उसमें चेंज हो सकता है, किसी भी चीज़ में अगर चेंज हो सकता है, तो वो चीज़ सत्य नहीं है, स्थिर नहीं है, ठीक, वो चीज़ ईश्वर नहीं है। तो क्या मेरे अंदर कोई ऐसी चीज़ है जिसके बारे में मैं सोच नहीं सकता? अगर मैं उसके बारे में सोच नहीं सकता तो यानी उसमें कभी कोई बदलाव नहीं आने वाला, कोई बदलाव उसमें नहीं आने वाला, यानी वो तीन डायमेंशन जो होती हैं स्पेस में, तीन डायमेंशन होती है ना, ऊंचाई, लंबाई, चौड़ाई, उससे बंधी हुई नहीं है, यानी वो हर जगह है। और समय से तो वो बंधी हुई नहीं है, आज भी ऐसी है, मैं मर जाऊंगा तो भी ऐसी रहेगी। तो क्या आपके भीतर कोई ऐसी चीज़ है जिसके बारे में आप नहीं सोच सकते, कल्पना भी नहीं कर सकते? जब आप ध्यान दोगे अपने भीतर, मैं इसको बोलना नहीं चाहता था, लेकिन जब आप ध्यान दोगे अपने भीतर तो आप ये पाओगे आपके अंदर एक शक्ति है, आपके अंदर, कैसे कहूँ मैं, वो जो विचारों को देख रहा है उसके बारे में ही नहीं सोच सकते आप।
कि वो कौन है जो आपके विचारों को देखता है, उसको उसको ध्यान उसका उसको ध्यान दीजिए। कौन है जो आपके सपनों को देखता है?
और उसको कैसे ध्यान दे दोगे? <laughs> उसको कैसे ध्यान दे दोगे? वो तो हम तो बात ही ये कर रहे हैं कि उसके उस उसको ना सोचा जा सकता, ना उसको उस पर ध्यान दिया जा सकता, लेकिन आपके भीतर वो है।
सवाल यही है, ध्यान दिया जा सकता।
आप मेरे भीतर वो है।
हम्म हर इंसान के भीतर एक तो विचार हो गए, विचार जिस भी चीज़ के बारे में कर सकते हैं वो चीज़ समय से बन गई। समय से अगर वो चीज़ बन गई तो वो तीन उसकी डायमेंशन हो गई, ठीक। चौथी डायमेंशन टाइम है। लेकिन अगर आप के भीतर कोई ऐसी चीज़ हो जो समय से नहीं बंधी हुई, तो यानी वो उसकी कोई लंबाई नहीं है, कोई आकार नहीं है, कोई रूप नहीं है, वो हमेशा से थी, अनादि थी, अनंत है, बस
इतना सा है।
इतनी सी बात है।